Hello everyone, welcome to Study Zone. इस वीडियो में मैं आपको उत्तर प्रदेश की करंट अफेयर्स के जनवरी फरवरी के क्वेश्चंस बताऊंगा। ये क्वेश्चंस आपको आने वाले एग्जाम्स में हेल्प करेंगे। जल्दी हमारी और भी वीडियो आने वाली है। हमारी नई वीडियोस के अपडेट पाने के लिए Study zone को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। और आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए। Study zone के साथ साथ आप Study zone के Govt Jobs के चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि Study zone के Govt Jobs के चैनल पर हम गवर्नमेंट जॉब्स की कोई भी नोटिफिकेशन आती है उसको हम अपलोड करते हैं ताकि आप तक जल्द से जल्द गवर्नमेंट जॉब्स की वैकेंसीज पहुंच सके। सब्सक्राइब करने के लिए उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप कॉर्नर में भी जाकर उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, या आप Study Zone Govt Jobs को यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं और वहां पर जाकर इसको सब्सक्राइब जरूर करें। आपका पहला क्वेश्चन है, धार्मिक सार्वजनिक स्थानों पर लाउडस्पीकरों के इस्तेमाल पर किस राज्य में रोक लगाई गई है? तो इसमें आंसर होगा उत्तर प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का दूसरा सबसे बड़ा रूफटॉप सोलर ऊर्जा संयंत्र गेल ने किस राज्य में स्थापित किया? गेल यानी gas authority of India limited. तो इसमें आंसर होगा उत्तर प्रदेश राज्य में, और यह उत्तर प्रदेश के पाता में स्थापित किया गया है। और भारत का सबसे बड़ा रूफटॉप सोलर ऊर्जा संयंत्र टाटा पावर सोलर द्वारा पंजाब के अमृतसर में 2015 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत केंद्र सरकार ने कितनी नई स्मार्ट सिटी को शामिल किया है? तो इसमें आंसर होगा नौ नई स्मार्ट सिटी को। और ये है, पहला है सिलवासा जो दादरा नगर हवेली के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है इरोड तमिलनाडु। नेक्स्ट है दीव दमन और दीव के अंदर आता है। नेक्स्ट है बिहार शरीफ बिहार के अंदर आता है। नेक्स्ट है बरेली उत्तर प्रदेश के अंदर आता है। नेक्स्ट है ईटानगर अरुणाचल प्रदेश के अंदर आता है। नेक्स्ट है मुरादाबाद उत्तर प्रदेश के अंदर आता है। नेक्स्ट है सहारनपुर उत्तर प्रदेश के अंदर आता है। नेक्स्ट है कवरत्ती लक्षद्वीप के अंदर आता है। तो इससे आपका क्वेश्चन बनता है कि स्मार्ट सिटी मिशन के तहत केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश से कितनी नई स्मार्ट सिटी को शामिल किया? तो अगर आपका उत्तर प्रदेश से पूछा जाए तो आपका आंसर होगा तीन, बरेली, मुरादाबाद, सहारनपुर। यह आपका ऑप्शन देके, चार ऑप्शन देके पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी सिटी स्मार्ट सिटी के अंतर्गत शामिल नहीं की गई है? तो इसमें आपके तीन ऑप्शन बरेली, मुरादाबाद, सहारनपुर तो आपके करेक्ट होंगे और जो चौथा ऑप्शन होगा वो आपका आंसर होगा। अगर ये पूछा जाए कि कौन सी सिटी शामिल नहीं की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसमें आंसर होगा चौथा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव लखनऊ में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के डीजीपी के रूप में किसने कार्यभार संभाला? तो इसमें आंसर होगा उत्तर प्रदेश के डीजीपी के रूप में आईपीएस अधिकारी ओपी सिंह ने कार्यभार संभाला। ओपी सिंह एक उन्नीस सौ तिरासी बैच के यानी 1983 बैच के भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी हैं। उन्होंने उत्तर प्रदेश के पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी के रूप में कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धोवर्ध कवि अनवर जलालपुरी का हाल ही में निधन हुआ है, वह किस राज्य से थे? तो इसमें आंसर होगा कवि अनवर जलालपुरी उत्तर प्रदेश राज्य थे। अनवर जलालपुरी को भगवत गीता के श्लोकों को उर्दू में अनुवाद करने के लिए सबसे अधिक जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी ने नई पर्यटन के तहत कौन सी नई नीति का खुलासा किया है? तो इसमें आंसर होगा एक बिस्तर और नाश्ता। या अगर आपका क्वेश्चन है कि एक बिस्तर और नाश्ता किससे संबंधित है, तो उसमें आपका आंसर होगा पर्यटन नीति से। उत्तर प्रदेश सरकार का लक्ष्य है कि इलाहाबाद में कुंभ मेला 2019 में भाग लेने के लिए 6.5 लाख भारतीय गांव में से कम से कम 4 से 5 व्यक्तियों को प्रोत्साहित किया जाए। और उत्तर प्रदेश के पर्यटन मंत्री है रीता बहुगुणा जोशी। एक बिस्तर और नाश्ता योजना में आश्रम भी शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूपी निवेशक सम्मेलन 2018 यानी इन्वेस्टर समिट 2018 का उद्घाटन कहां पर किया? तो इसमें आंसर होगा लखनऊ में। या अगर आपका क्वेश्चन है कि यूपी निवेशक सम्मेलन 2018 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया, तो इसमें आपका आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने खादी उत्पादों की बिक्री के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसमें आंसर होगा अमेजन इंडिया के साथ। उत्तर प्रदेश के खादी और ग्रामोद्योग बोर्ड ने खादी उत्पादों की ऑनलाइन बिक्री के लिए अमेजन इंडिया के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इसमें खादी शर्ट, कुर्ता, धोती, तौलिए आदि भी शामिल होंगे जिनको अमेजन पर बेचा जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ने बीस हज़ार करोड़ रुपए के रक्षा औद्योगिक कॉरिडोर को कहाँ स्थापित करने की घोषणा की है? तो इसमें आंसर होगा, रक्षा औद्योगिक कॉरिडोर को बुंदेलखंड में स्थापित करने की घोषणा की है। बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बीच एक क्षेत्र है। उन्होंने लखनऊ में इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में इन्वेस्टर मीट में यह घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 9 फरवरी 2018 को अंतर्राष्ट्रीय पक्षी महोत्सव का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो इसमें आंसर होगा, अंतर्राष्ट्रीय पक्षी महोत्सव का आयोजन दुधवा राष्ट्रीय उद्यान लखीमपुर, उत्तर प्रदेश में किया गया। इस अंतर्राष्ट्रीय पक्षी त्योहार का उद्देश्य दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में पर्यटन को बढ़ावा देना और दुधवा को एक विशिष्ट अंतर्राष्ट्रीय पहचान प्रदान करना है। इस अंतर्राष्ट्रीय पक्षी महोत्सव के ब्रांड एम्बेसडर फ़िल्म निर्देशक माइक पांडे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पक्षी महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया? तो इसमें आंसर होगा, अंतर्राष्ट्रीय पक्षी महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर गोरखपुर के माइक पांडे को बनाया गया। वह गोरखपुर के बबनौली गाँव के मूल निवासी है और पर्यावरण के लिए काम करने पर उन्हें ग्रीन ऑस्कर अवार्ड मिल चुका है। वह तीन बार लगातार ग्रीन ऑस्कर जीतने वाले पहले एशियाई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार भगवत गीता के अध्ययन के लिए अनुसंधान संस्थान की स्थापना कहाँ पर करेगी? तो इसमें आंसर होगा, भगवत गीता के अध्ययन के लिए अनुसंधान संस्थान की स्थापना मथुरा में की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का प्रथम राज्य जहाँ परियोजनाओं को डिजिटल रूप से संपादित किया जाता है। तो इसमें आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश भारत का पहला राज्य बन गया है जहाँ व्यापार और निवेश परियोजनाएँ बिना किसी भी मानव इंटरफेरेंस के डिजिटल रूप से संपादित की जाती है। यह पूरी प्रक्रिया डिजिटल मित्र नामक डिजिटल सेवा के माध्यम से संभव हो सकी है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इस प्रक्रिया के तहत राज्य के 20 विभागों को समायोजित किया है। वर्तमान समय में डिजिटल मित्र नामक परियोजना उद्योग बंधु नामक परियोजना के स्थान पर प्रारंभ की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का प्रथम इंटरमोडल टर्मिनल कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो इसमें आंसर होगा, देश का प्रथम इंटरमोडल टर्मिनल गाजीपुर में स्थापित किया जा रहा है। यह भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण द्वारा संचालित राष्ट्रीय जलमार्ग प्रथम जलमार्ग विकास परियोजना के तहत स्थापित किया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह राज्य जहां हाल ही में एक जिला एक उत्पाद परियोजना को प्रारंभ किया गया। तो इसमें आंसर होगा एक जिला एक उत्पाद परियोजना उत्तर प्रदेश में स्टार्ट की गई। उत्तर प्रदेश दिवस के उपलक्ष्य में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रत्येक जिले को एक उत्पाद विशेष जिले के रूप में पहचान प्रदान करने के लिए एक जिला एक उत्पाद परियोजना को प्रारंभ किया गया। इस परियोजना के माध्यम से राज्य सरकार प्रत्येक जिले के आर्थिक विकास और रोजगार के बेहतर अवसर प्रदान करना चाहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह शहर जहां अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव के चौथे संस्करण का आयोजन किया जाएगा। तो इसमें आंसर होगा अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव के चौथे संस्करण का आयोजन लखनऊ में किया जाएगा। और प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव जो कि 2015 में आयोजित किया गया था, वह नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय किस राज्य में है? तो इसमें आंसर होगा जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट उत्तर प्रदेश में है। यह विश्वविद्यालय विकलांग छात्र छात्राओं के लिए देश का एकमात्र निजी विश्वविद्यालय है। और 8 जनवरी 2018 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय में दीक्षांत समारोह को संबोधित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश है तो विकास है नामक मुफ्त घरेलू बिजली कनेक्शन योजना प्रारंभ करने वाला राज्य कौन सा है? तो इसमें आंसर होगा प्रकाश है तो विकास है योजना उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रारंभ की गई। इस योजना के तहत राज्य सरकार बीपीएल कार्ड धारक नागरिकों या प्रतिवर्ष पैंतीस हजार से कम आय वाले नागरिकों को पांच सौ पचास रुपए के भुगतान पर विद्युत कनेक्शन उपलब्ध कराएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा किस मेले को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता प्रदान की गई है? तो इसमें आंसर होगा अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में कुंभ मेले को मान्यता प्रदान की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का जिला जिसे हाल ही में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी एनसीआर एरिया में शामिल किया गया है। तो इसमें आंसर होगा शामली जिले को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल किया गया है। और इसी के साथ एनसीआर एरिया में कुल जिलों की संख्या 22 से बढ़कर 23 हो गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय शहर जहां देश के प्रथम दीनदयाल हस्तकला स्कूल व्यापार सुविधा केंद्र और शिल्प संग्रहालय की स्थापना की गई है। तो इसमें आंसर होगा दीनदयाल हस्तकला स्कूल व्यापार सुविधा केंद्र और शिल्प संग्रहालय की स्थापना वाराणसी, उत्तर प्रदेश में की गई है। यह व्यापार सुविधा केंद्र घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में हथकरघा और हस्तशिल्प को बढ़ावा देने के लिए बुनकरों और कारीगरों को सुविधाएं प्रदान करेगा। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें FACEBOOK लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा FACEBOOK लिंक नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें FACEBOOK पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोज आप तक FACEBOOK के द्वारा भी पहुंच सके।